नमस्क्राइब देखरें प्राइम टीवी मैं हूं मनीश बदोरिया उत्तर प्रदेश में बिजली कंपनियों ने राज विद्धुत नियामक आयोग में बिजली की दरें बढ़ाने का प्रस्ताओ दिया है इस पर राज विद्धुत अभोकता परशत दोरा याजका भी दाख कर ली है इसके लिए उने 23 फिस्दी महंगी बिजली का प्रस्ताओ राज विद्धुत नियामक आयोग में प्रस्ताओ दाखिल कर दिये हैं इसके बिरोध में उत्तर प्रदेश के राज विद्धुत उपभोकता की तरफ से लोख हीत एक याचिका दाखिल की गई है तो इस फिस्दी राज विद्धुत नियामक में अपना प्रस्ताओ दाखिल कि उसके आप क्या कहना चाहिए ने प्रदेश के भूगताओं के बिलिदरों बढ़ानों के लिए नियामक में कि याच्का दाखिल की इसमें उन्होंने घरेलू भूगताओं की बिलिदरों में 18-23 जो हमारे किसान हैं उनकी 10-12 जो हमारे उद्धोग हैं उनकी 16 जो हमारे लाइफ लाइफलाइन कंईूमर उनको भी नहीं बखसा उनकी 17 और जो हमारे बाणिजी को भूगता है दुकानदार उनकी भी लगबग 12 परस्ताओं दाखिल किया है वो पूरी तरह समवयधानिक है क क्योंकि देश कोई भी ऐसा कानून इजाजत नहीं देता अगर प्रदेश की जंदा का सरप्लस पैसा निकल रहा है तो बिजली दरों में बढ़ोत्री का परस्ताव नहीं बलकि घटोत्री का परस्ताव दाखिल होना चीए इसी की विरोद में हमने विद्धूत्नी हमकायग मे उसी दिन एक लोग महत्याज का दाखिल करते हो यह मुद्दा उठाया कि महोदय प्रदेश की भुगताओं को बिजली कंपनियों पर लगभग 25,133 करोड रुपया सरप्लस निकल रहा है इसके अबज में एक मुस्त 35% बिजली दरों में कमी किया है और अगर आपको लगता बढ़ोत्री जो परस्तावित की गई है इसका हर अस्तर पर हम लोग बिरूद करेंगे कितने युनिट दरे बढ़ जाएगी और बिजली बिल में क्या फरकाएगा तेकि भारती जन्ता पार्टी ने अपने घोस्तर पत्र में कहा था कि तीन जो हमारे लाइफ लाइन कंजू अब इनके हिसाब से इन्होंने 8 रुपया पर स्तावित कर दिया सो इन्तरगत तो निश्चित तो बहुत भारी बाहर पड़ेगा हमारे प्रदेश की जन्ता के ऊपर जहां तक सवाल है कि बिजली तरों में अभी नियामक आयक जब इसको संबधानी तरीके से देखेगा सलाकार समित की बैठक में जाएगा उसमें में मेंबर हूं वहां भी मैं अपनी बात रखोंगा हमारी आपत्यों का जबाब इनको देना पड़ेगा तो सब मिलाकर अभी मामला बहुत कठी रहे हमको पूरी उम्मुद है कि जीत हमारी होगी जैसे पीछले तीन सालों से हम ल लेकर अब क्या कहना भी पक्षो का यहीं कहना तो आप यहां तक सवाल है जो भी पार्टिया इब सत्ता में आती है तो वह एक तरह से पबलीक को बहुत उची नजर से देखती है उनको पूलीक का सुक दुख नजर नहीं आता वहाँ आपको बताना जाता हूं भी पंड़े तो आने वाले समय में आभी आपको पता होगा कि जब बिजली दर इसके पहले 22 सेज की जब बिजली दर सामने आई थी तो जो 7 रुपय के सलायपता हम लोगों ने काफी लड़ जगड़ के कहा कि जो यूपी है इंडिया के टाप 5 अधिक बिजली दरो वाला राज्य है तो य एक बार बार सवाल उड़ता है इसको कम किया जाए अंतता विदुत नियामकायक ने हम लोगों की बात को मानते हुए जो आखरी सलायप सात रुपय का था उसको उन्होंने छे रुपया पचास पैसा कर दिया हमारे प्रदेश की उरिया मंत्री जी है एके सरमा साथ उन्हों कर रहे थे और आप छे महीने में जब वह साड़े से को आट रुपया हो गया तो कोई भी एक टूइट नहीं कर रहे हैं मानिये उर्जया मंत्री जी आपको यह देखना पड़ेगा प्रदेश की जनता की जबाब दही आपके साथ जुड़ी हुई है मानिये मुख मंत्री ज परदेश की जनता का 25,133 करोड रुपया सरपलस निकल रहा है उसकी वज़े में कमी कराकर प्रदेश की जनता का हिसा बराबर करें सर आपने कहा कि पूरे भारत में उत्तर प्रदेश पांचवे नंबर पे बिजली के महंगाई में आता है अगर यह प्रस्ताओं को सभिकार कर लिया जाता है तो कितने नंबर पे आएगा अगर यह प्रस्ताओं को स्विकार के जाता तो अधिक बिजली दरवाले उसमें यह टाप वन टाप टू पे आजाएगा और यह देश के लिए दुरभाग होगा कि उत्तर प्रदेश में बड़ी-बड़ी बाते होती है जब सब्सक्राइब करने में लोगों के बहुत ही अंतर होता है तो मैं फिर एक बार कहना चाहूंगा जो लोग सत्ता में पहुंच गए हैं परदेश के जनता की ओट पर परदेश में 3.26 लाग बिद्दू भोगता है और एक घर में पांच-पांच सदसमाल लिए तो पूरी परदेश की आबादी है बिद्दू भोगता होंगी तो पूरा परदेश अगर 100% बिद्दू भोगता है तो उसकी दरों में अगर आप बड़ोतरी कर लेंगे तो आने मेंगाई कर दिया तो कई तरीके से मेंगाई पड़ेगी अगर दुकान की में बिजली आप मेंगी करेंगे तो दुकांदार किया वह अपने समान का मुल्य मेंगा कर देगा तो सब मिला के जो गरीब जनता है वहीं पिछलेगी इसलिए इसको सरकार को बहुत गंभीरता से और अपने नेड़े पर पुनर विचार करना चाहिए अगर प्रस्ताव को सभिकार के लिए तो आगे आपकी क्या रणनीती होगा आपने भी याचिका दाखिल की हैं लोग हित के साथ में तो आपको क्या आगे रणनीती होगी उसके बारे कुछ बताएं जब बिदूत अध पहिलू से रेगुलेटरी फ्रेमवर्क के तहट गुजरेगा इसके बावजूद भी अगर हमारे साथ अन्याय हुआ तो निश्ची तोर पर हम फिर उसको संभैदानिक परिक्रिया के तहट अपील में जाएंगे और अगर उससे भी बात ना बनी तो हम साड़क पर भी उतर को नया दिलाओं और वह सभी परक्रिया जो संभैदानिक तरीके से हमें इजाज़त देती है उसका हम उपियोग करेंगे और परदेश की जनता पर भार नहीं पढ़ने देंगे तो ये थे हमारे साथ राज विधुतू पहोकता के परिशद के अध्यक्ष और अधेश वर्मा जीन का कहना है कि हम आम जनता के साथ है और ये जो बिजली कमपनिया जो छलावा कर रही है आम जनता के साथ उनके मनसुवे पर कभी हम सकार नहीं होने देंगे उस पर पानी फ जनता के साथ ही इसका फैसला आना चाहिए कैमरामेंन राहूल के साथ सुहाने की वहीं इस मुद्दे पर हमाई समवादाता ने आम लोगों से भी जानना चाहा कि अगर बिजली दरें बढ़ेंगी तो उनको क्या परशानी होने वाली है इस मुद्दे पर लोगों की क्या र स्ताव राज्य विधित नियामक आयोग में प्रस्तावीत किया है अब देखते हें कि जनता कि सपर क्या राई है और वह क्या बोलना चाहरें कि या प्रतिक्रिया दे आ चाहरी है से ज wraниरी कंपनियां हो 23 विदली वीभढ़ाने के लिए राज्य विदित नियामक आयोग में अपस्ताव देनां में रहता हूं को सर्कार नहों से कोई प्रतिक्रिया नहीं सभीकार के तो क्या प्म लगता है कि सरफ लोंको सब्सक्राइब करेंगें अ ergo के लिए 16 से 23 और उद्यों के लिए 16 और वही जो किशानों के लिए 10 से 12 फिजदी बढ़ाने के लिए प्रस्ताओद आखिल किस पर क्या कहना आपको कि अपने सना यहां कि आम जनता को यही कहना है कि पहले से बिरुजगारी महंगाई यह फिर बिजली अगर इतना फिजदी बढ़ जाएगा तो हम लोग खाएंगे क्या पेंगे से सरकार को इससे सोचना चाहिए सर आप क्या कहना चाहिए बिजली कंपनी 23 फिजदी जो है अखिला की है अपना प्रस्ताव दाखिली तो इस पर क्या कहना चाहिए मुझे इसमें यह कहना है कि जहां तर लोग रिटायर हो गए हैं गरीब हैं अब इतना टैरिप बढ़ाएंगे तो कैसे वह बिल को देंगे और किस प्रकार से उसको बिल भुकतान करेंगे तो सरकार क मोंत सरकार में गया अगले सरकार में लगा था या ऐसे ही मिनमन था नहीं बिजली का विल तो ठीक चलना था मगर सरकार अब बढ़ा रही इसको बढ़ाना नहीं चाहिए पिछली सरकार का तो मुझे ग्यात नहीं है और दूसरी चीजी यह कहना है पिछला बिल मैंने जमा कर दिया फिर लग किया गया अब क्या रीजाने यह नहीं बताते उसके दूसरे आफिस जाओ भीभूती खंड जाओ वहां पता लगेगा चेक बाउंस हुआ है कोई फोन नहीं कराते कुछ नहीं कराते तेहां क्या वेस्था तो है यह यहां पर यह चाहिए बिजली कंपनिया जो है वो 23 फिजली बढ़ाने के लिए बिदुत नियमक आयोग में अ अब पर देख लिए सर्द के हिचाब से मार खाने का अभी कुछ इनको सो समझ के कदम उठाना चाहिए तो मैं यहीं कहना चाहूं तो आपको क्या लग रहा है सरकार इस प्रस्ताओं को सभीकार करेगी या इस पर कोई करवाई करेगी अब यह तो सरकार के उपर है सरकार को सरकार चलाना है तो किस तरह चलाना है उसको खुद आत्म निर्भर होके देखे कि कहां की तमाम चीज़ से जूज रहे हैं आम जनत पिछले सरकार में नहीं थी तो क्या ऐसा आपको देखने को मिल रहा है नहीं कुछ तो हाई है पिछले प्रस्ताव से अब प्रस्ताव में पिजली का बिर्ट बड़ोत्री हुई है तो ऐसा इनको नहीं करना चाहिए समय अनुशार देखते हुए तो उस अधार पर उस बेस पर चलाएं कि जिससे आम जनता को फाइदा हो और गवर्मेंट को भी तो आपने देखा यहां पर जो आम जनता जो अपने बिजली बिल जमा करने आए हैं उनका साफ तर पर यहीं कहना है कि सरकार को आम जनता की देख क ही अपना को भी फैस्षर जाए प्रतिक्रिया देना चाहिए और भी जुझे बात करते हैं उनका क्या कहना है सו्कुंपनियाे प्रस्ताव लाति कुछ अचछेはい आउने सरकार के साथ रहना चाहिए ढर भरोसा भी करना चाहिए जुकाम्पनियां ला रहे हैं किसी सुधार के और विद्दूत नियामक और लोगों का जो पहले से खर्चे थे आपकी जो खर्चे उस सब को ला के ही प्रस्ताओं को बना जा रहा होगा तो हम पर उन पर विश्वास करना चाहिए आपको लग रहा है कि जो बिजली कंप्टिया 23 फिस्दी बढ़ा रही है घरेलू के लिए 18 12-23 उद्योग के लिए 16 किसानों के लिए 10-12 फिस्दी तो यह आपको लिए सही लग रहा है ताकि जो है आज कल लोग काम करना चाहिए नहीं रहे हैं काम करेंगे लोग सब्सक्राइब करेंगे तो चाहिए कंपनी देती ना हमें आगे पापा ममी बोलते हैं कि नहीं आप औ सब्सक्राइब करें अब सिवकार करना ना करना उनके पर लिखता है पर पर सब्सक्राइब बढ़ा होगा कि सब्सक्राइब नवे जो लो फैमिली वाले हैं जो लो कैटेगरी वाले कांसे प्रस्ता मंजूर नी करना चाहीं प्रइवेट तो अमेशा जितने आप बिपक्ष पाटी उंका यह कहना है कि पहले तो वो किसानों को फ्रीविज ली देना चाह रहे थे अब सब्सक्राइब करेंगे यह प्रस्ताओं को सब्सक्राइब कर लिए पंजाब में फ्री दिली में फ्री यहां यूपी में खली बढ़ाने का प्रस्ताओं प्रस्ताओं जो दाखरी किया गया है विजित नियामक आयोग में तो इस पे क्या कहना चाहेंगे माइडम जो भी प्रस्ताओं प्रश्ताओं का गौर्वेट के पास ले आए और गौर्वेंट उसको रिव्यू करेंगे पब्लिक से कंसेंट मांगेगी और कंसेंट पब्लिक जब देंगी तब गौवर्मेंट उस पर फैसला करने जो भी लेगी गवर्मेंट अच्छी गॉणमेंट है जो फैसला के लेगी ज declining होगा सर्म connected Cl Haben ख्ञाष अक हमारे सरकार कोई वाथ कि आथा ये जो सांसान में नहीं रहता हो ऐसे ó प्ने देखा यहां तमाम जो जनता है और करना है जो अपना जमा करना जाद कोई नहीं ठाओ कि similarities कम था और इस सरकार में जादा ओगया है जो भी फ्रस्था वाया है उसकी सरकार पूरी तरह से देखे जाए और जन्ता के हित में ही अपना फैसला लेगी नहीं एक सुहाणी संगोा सुहानी आधी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार